घर चाहे छोटा हो या बड़ा हो स्टोरेज की प्रॉब्लम हर किसी को आती है घर को स्मार्ट तरीके से मैनेज करने के लिए बहुत सारी टिप्स को हम लोग फॉलो कर सकते हैं घर में जब छोटे बच्चे होते हैं तो उनके साथ हमारा पूरा दिन ही भाग दोड में निकल जाता है बेड को चाहे दिन भर में आप लोग कितनी बार भी बना लें एक से दो घंटे ही बच्चों को लगते हैं और बेड पे सारा समान आ जाता है चाहे वो टॉइज हो बोक्स हो पेंसिल हो और छोटी छोटी बहुत सारी चीजें जो कि हम लोग भी रख देते हैं डाइरी हो मैंने वेड साइट से परचेस करी थी तो शायद इसका लिंक मैं आप लोगों के साथ शेयर नहीं कर पाऊंगी देखने में लुक वाइस बहुत जादा अच्छी है क्वालिटी भी इसकी बहुत अच्छी है जब जितना भी समान आपके बेड रूम में बिखरा हुआ था व आप इन सारी चीज़ों को उनकी जगए पर रखके भी आ सकते हैं तो बस एक मिनिट से भी कम लगा और देखिए बेड रूम हमारा कितने अच्छे से क्लीन हो गया बेड साइड टेबल पे आप लोगों को भी शायद ये इस्यू ज़रूर आता होगा जब हम लोगों ने वहाँ पे एक साइड लैंप रखी होती है डेकुरेशन क्ले क्लांटर भी रख लिया होता है और अगर आप लोगों को रात को यहाँ पे फोन रखने है मंचिंग ले क कुछ रखना है लेट नाइट अगर हम लोगों को क्रेविंग होती है तो यह सारी चीज़े रखनी पड़ती है उसके साथ यह चार्जर भी हो जाते हैं बोटल्स भी है पानी की बच्चों की अलग आप लोगों की अलग तो हमारी जो छोटी सी साइड टेबल है वो इतना सा समान बेर नहीं कर पाएगी तो हम लोग यहां पर क्या टिप फॉलो कर सकते हैं जो कि बहुत ही जादा प्रैक्टिकल भी हो और हम लोग उसे डेली बेसिस पे यूज कर पाएं तो मैं यहां पर इस तरीके के साइड टेबल है जो कि फोल्डिंग वाली होती है ना उनको यू रखना है क्लचर रखना है मंचिंक ले एक बॉक्स रखना है यह सारी चीज़े यहां पर आ जाएंगी और मेरी बेट साइड टेबल पर जो बास्केट रखी है उसके अंदर में सिर्फ नौवल्स को फोन को और उनके चार्जर को ही रखती हूँ और शुबवे उठने के बाद इस चोटी सी टेबल पर जितना सारा समान रखा होता है वह सारा मैं उठा लेती हूँ और उसके बाद मैं इस side table को fold कर देती हूँ देखी छोटी सी compact सी है और इसकी रखने की जगे मैंने बहुत अच्छी बनाई है bed के और मेरी bed side table के बीच की जगे में ये बहुत यसानी से fit आजाती है जब ज़रत होती है तो निकाल भी सकते हैं जब ज़रत ना हो तो किसी को दिखाई भी नहीं देगी अक्सर आप लोग मुझसे dressing table organization के बारे में पूछते हैं तो देखिए अगर आप लोगों के पास कोई dressing table नहीं है कुछ भी drawers नहीं है तो अगर आप लोगोंने कोई simple सी एक table है जिसको use करा हुआ है तो उस time पे ये वाले tip बहुत काम आएगी अगर आप लोगोंने कोई भी ऐसी table है जिसके ओपर इस तरीके की basket रखी है तो उसमें आप लोग काफी कम समान रख पाएंगे पर जितनी जगे इस basket ने ली थी उतनी ही जगे के अंदर आप लोगों का 2 tier या 3 tier का कोई organizer आ जाएगा और उसके बाद आप लोग देखेंगे आप लोग यहाँ पे कितनी सारी चीज़े रख पाएंगे उतनी ही limited जगे में मैंने यहाँ पे एक छोटी सी basket है उसका यूस करा है और उसके अंदर भी मैंने यहाँ पे partition बनाया है इस basket के अंदर जो partition बनाया था उसके अंदर सारा समान रख दिया है मैंने आप लोगों को यहाँ पे fast करके दिखाया था तकि आप लोग बोरणा हो जाए organizer के नीचे जो आप लोगों को space दिखाई दे रही है उसे भी हम लोग बहुत अच्छे से utilize करेंगे मैंने यहाँ पर मिठाई का एक box यूज करा है उसके अंदर भी मैंने makeup का ही कुछ समान रखा है तो अगर आप लोगों के पास कोई dressing table नहीं है किसी सिर्फ एक छोटी सी table के उपर आप लोगों ने अपना setup बनाया है तो आप लोग इस idea को जरूर ट्राइ कीजेगा बहुत ही पसंद आएगा आप लोगों को कई बार हमारे purse की collection या फिर हमारे clutch की collection हम लोगों ने कितनी जादा कर ली है हमें भी इसके बारे में कोई अंदाजा नहीं होता है इस तरीके से अगर चीजे organize नहीं होती है तो मुझे tension भी होती है मेरा stress भी काफी जादा हो जाता है तो सबसे पहले तो यहाँ पे जितने भी purse clutch रखे थे सब को बाहर निकाल लेती हूँ उसके बाद मैंने यहाँ पे एक plate organizer है जिसको use करा है इन सारे छोटे बड़े purse को रखने के लिए देखने में बहुत ही जादा अच्छे लगेंगे आप लोग यहाँ पे compartment अपने हिसाब से adjust भी कर सकते हैं क्योंकि यह बहुत easily mold हो जाता है और जो बड़े purse होते हैं उन्हें रखने के लिए आप लोग इस hack को जरूर try कीजेगा इसी बड़े वाले bag के अंदर ही मैं इसका belt भी रखती हूँ कुछ मेरे पास अगर coupons हैं उन्हें भी रखती हूँ tissue paper जो free मिल जाते हैं उन्हें भी रख लेती हूँ कभी काम आ जाएंगे और इसके साथ ही एक जो छोटा सा मेरा purse है उसे मैं बड़े वाले purse के अंदर रख लूँगे तो इससे क्या होगा मेरे बड़े purse की shape भी maintain रहेगी दोनों purse अलग से जगे नहीं लेंगे wardrobe के अंदर और आप देखिए यह उसी जगे के अंदर बहुत यह सानी से fit हो जाएगा side में भी आप लोगों को काफे सारी जो यहाँ पे space दिखाए दे रही है उसे भी हम लोग utilize कर लेंगे मैंने यहाँ पे अपना एक extra जो मेरा make-up pouch रहता है वो रखा है इसके साथ ही एक bangle organizer है वो भी fit कर लिया है तो देखे यह आप लोगों का stress भी कम कर देगा और आप लोगों को पता चलेगा कौन सा वाला clutch आप लोगों ने कितनी बार use कर लिया है bed sheet अक्सर हम लोग जब भी खरीदते हैं तो कई बार जो उनकी packaging होती है वो बहुत ही अच्छी मिलती है तो मैंने भी अगर एक bed sheet purchase करी है और उसकी packaging मुझे अच्छी लगती है तो मैं उसे कभी भी throw नहीं करती हूँ और उसके लिए न multiple usage सोचती रहती हूँ कि इसको मैं किस तरीके से अपने घर पे use कर सकती हूँ bed sheet को हम लोग use कर लेंगे बच्चों के कमरे में dining table पे पर जो प्यारे प्यारे से cushion cover मेरे पास रखे हुए थे जो कि मुझे दिखाई भी नहीं देते थे कि ये मेरे पास है क्योंकि जितना आप लोग चीजों को organize करके रखेंगे उन्हें सही तरीके से रखते हैं तो आप लोग उन्हें use कर पाते हैं ये देखिए आप लोगों को पता भी नहीं होगा कि इतने सारे cushion cover मेरे पास थे क्योंकि कहां bed में रखे हुए थे दिखाई भी नहीं देते थे और इनकी usage भी इसे हिसाब से कम हो गई थे तो अब ये bed sheet के cover के अंदर देखिए कितने अच्छे से organize हो गए हैं transparent है इसलिए अब मुझे सारे cushion covers इसके अंदर दिखाई दे रहे हैं आगे आने वाली वीडियो में इन्हें मैं आप लोगों को अपने living room में balcony में कहीं ना कहीं लगा के ज़रूर दिखाऊंगे तब आप लोग बताईएगा ये आप लोगों को कैसे लगे मैं हमेशा इस चीज से परिशान रहती थी steplizer लगाना ज़रूरी है क्योंकि यहां पे light काफे ज़ादा fluctuate होती है तो आप लोग देखेंगे tv हो गया music system हो गया side में कोई lamp रखी है इसके wires ये सब लगाने ही पड़ते हैं और steplizer अगर आप लोगों को tv unit पे इस तरीके से दिखाई देगा तो कहां अच्छा लगने वाला है तो steplizer को हमें रखना भी है और दूसरों को दिखाना भी नहीं है तो सबसे पहले मैंने इसके ओपर एक वास को रखा है और उसे के combination से मिलता जुलता एक box रखा है और इस box के ओपर हम लोग कुछ novels हैं जिने रख देंगे तो इन novels को हम लोग कुछ इस तरीके से रखेंगे कि हमारा steplizer बिलकुल भी ना दिखाई दे और यह जो novels रखी है न यह बहुत ही ज़ादा attractive लगे हमारे living room में आप लोगों ने कई बार ऐसा करा होगा dish tv का जो box होता है वो हमारे tv cabinet पे रखा रह जाता है भले ही हम उसे charge करा रहे हो या ना करा रहे हो तो उसे रखना ही है न तो ये वाला hack try कीजेगा मैंने एक tray है जिसे golden paint करा था तो इस tray को हम लोग रखने वाले हैं उल्टा करके इस tray को आप लोग इस box के उपर रखिएगा किसी को नहीं पता चलेगा आप लोगों ने यहाँ पर क्या चुपाया है उसके उपर आप लोग कोई भी novel या फिर decor item रखके उसे hide कर सकते है अगर चैनल पर नए है तो ज़रू subscribe कर लीचेगा साथ में लगी घंटी को दबाईएगा जब भी आगे वीडियो आएंगी आप लोगों को पता चल जाएगा मैं मिलती हूँ आप लोगों से next वीडियो में तब तक ले with lots of love from that mystic trunk take care and bye bye